इस वक्त हम पूर्णिया में हैं और यह पूर्णिया का मदवनी इलाका है और आपको हम एक ऐसे बिजनसमेन से मिलाने जा रहे हैं जिनको देखने के बाद आप आश्चर्ज में पड़ जाएंगे अमोमन आप ज्यादा तर आप देखते हैं कि जो लोग बिहार से हैं वो लेकिन यह एक ऐसे भाई है जो कहीं न कहीं बाहर से आके बिहार में वह भी खास करके अगर आप पूर्णिया से देख रहें तो आपको बता दें कि पूर्णिया में आके बिजनस कर रहे हैं तो बड़ा ही हम लोगों को लगा कि एक बार जाना चाहिए और इनसे बाचित कर और दिखाना चाहिए तो आपको बता दें कि हमारे बगल में राशिद भाई है जो कि मुरादाबाद से हैं आपको पता होना चाहिए मुरादाबाद हमारे स्टेट में नहीं है और यहां पूर्णिया में क्या बिजनस करने और यह कम बड़ी बात नहीं उन युवाओं के जिनको लगता है लोग कोई रोजगार नहीं कर सकते हैं या फिर कोई छोटा मोटा धंदा हम लोग नहीं कर सकते तो उसके मूँ पे कहीं न कहीं यह जोड़ दारत तमाचा है तो सबसे पहले रासिद भाई हमारे चैनल पर आपको सवाग्त की जी एक चीज बताइए सबसे पहले हम जानना चाहेंगे दर्सकों को बताइए कि हमको पता चला कि आप मुरादाबाद से आये हुए हैं सर में रहने वाला जो हूं मुरादाबाद का हूं यूपी उत्तर पढदेश हैं अपने वहां फरम अरके मेटल के नाम से नाम से अपने अपना वहां फरं है मैनिफेक्ट्रिंग इसकी हम लोगों की अपनी है जैसे वुडन का एटम हो गया मास्टर फिलर है कंचा है बोल है कैप है जितना भी ऐसे स्रीज में यह एटम आता है यह सब हमारा अपना वहां बनता है वहां का प्रोपेटर मैं हूं और यहां जो हमने यह ब्रांच अपना ड प्रोपेटर्व में है सबीर्ण मेरे च्छोटे भाई हैं मेरे नाम है सब्दाबं और मेरा नम जो है मौहमद राशित खान है लोग इई विए लोग विए से दंडिय और इधर का मार्केटिंग जो है मैं देखता हूं और कश्मीर और इस साइट का जो है मेरे दूसरे भाई देखते हैं और यहां का जो है पिछने चार गपूरणिया पैसनिya भी अच्छी है लोग भी यहां के अच्छे तो इसलिहाज से दिमाख में आइडिया आया कि एक जो है यहाँ पे एक दुकान डाल देते हैं जिसमें अपना जो फैक्टरी का एटम है अपने कार खाने का जो हमारा मुरादबाद में बनता है पिलस वो और उसके अलावा जो है मतलब पाइप बगेरा इस्टील का यह सब रखने का हमारे दिमाख में एक आइडिया आया कि एक दुकान जो है भाई को करा देते हैं और उस लिहाज से छोटे भाई को यहाँ बिजनिस करा के दिया है फिलाहल वो बिजनिस देखते हैं सामने कुछ आइटम इनका रखा हुआ है लेकिन मेरा में मकसद समान दिखाने का नहीं कि इस तरह के दुकान कई सारे पोर्निया में उपलब्द हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यह बाहर से आए इसलिए हम आपको दिखा रहे हैं यह मुरादाबाद से और यहां पर जैसे हम अपने शहर में अपना आपको महसूस करते थे वैसा ही हम यहां महसूस कर रहे हैं और दूसरा जो है अपने पास इस टील का लगबग सारा विराइटी है इस टील के का तो A to Z अपने पास सारा समान मिल जागा और जो नहीं है अगर आज कोई भी अगर किसी को एटम चाहिए तो आज अगर ओडर देगा तो अगले दिन जो है उसे महिया करा दिया जाएगा उसे जो है टाइम पर समान मिल जागा जैसे के अपने पास इस टाइम एसन भी कंपनी का जो है पाइप आया वह है पूरे एट परसेंट निकल है जीएसल का और पोलिश वगएरा जो अपना सब बनता है तो लगबग अपने पास सारा ही कुछ है आपने पास के फोन पर पार्टी सामने वाला ओर लिखा देता है उसके हिसाफ से माल का बजन करके जो है उन्हें एक बिल वगएरा जो है उनका सेंड कर दिया आता है बहुर सवाल पूछे कोई आप लोगो ठकता नहीं ना बियार में है ऐसा सोच कि आप मुरादाबात से आये हैं कभी कभार हुआ ठक लिया आपको अबी तक अलहम्दिल्ला नहीं हुआ है और बाकी अबी तक नया लोग को देखिए होता कुछ लोगों के मन में ना जितना भ हमें भरबूर सपोर्ट करते हैं से हम लोग रमजान में या रहे तो रमजान में भी हमें दिक्कत नहुआ अफ्तार बगेरा हमें बनानी की जरूवत नहीं बड़ा पड़ोसी हमारे इतने अच्छे हैं कि उन्होंने अपने यहां से बना के अफ्तार समय से 10 मिनेट पहले ही बेज दिया करते थी अब पढ़े लिखे में जी पढ़ाबा तो हूं मैं उर्डु का पढ़ाई किया है मतलब में अपसे पूछना है मैं ने जो है मतलब हाई स्कूल किया है तो एक चीज बताइए कि जैसे आज के समय में जो लोग जो युवा बेरोजगार है या फिर स्टडी कर रहे हैं उनका उम्र हो गया पचीस साल तीस साल जॉब के लिए भटक रहे हैं और आप इस उमर में 20-22 साल के उमरें बिजनेस करें उनको मेरे फादर ने इस बिजनेस को सुरू किया फादर के बाद में जो है अब वो घर पे ही रहते हैं अब उस बिजनेस को हम लोग आगे लेके चल रहे हैं सब भाही मिलके और इसके बाद में जो है यही बिजनेस मेरी मेरे जो है मतलब मेरे पास दो बेटे हैं अलम्दुल्ला और आने वाले टाइम में यही बिजनिस मेरे बेटे देखेंगे तो बिजनिस में क्या है अगर आप नोकरी कर रहे हो तो उसका फाइदा जो है मालिक के बच्चों को मालिक को मिलता है और बिजनिस का फाइदा जो है वो आपको मिलेगा और आपके बच्चों को पढ़ाई के साथ नोकरी की तरफ ना भागते वे आप अपना एक कोई भी बिजनिस छोटा और बड़ा कुछ नहीं है बिजनिस होना चाहिए मानलो एक चाय का दुकान कोई लेके बैठा तो मैं तो उसे भी मानता हूं कि वो भी मेरी नेयर में बिजनिस है कि चाय का है आज उसमें वो कुछ न कुछ आइटम बगएरा बढ़ा बढ़ा के उसे रेस्टोरेंट बी बना सकते हैं आने वाले टाइम में क्या है वो एक बढ़ा बिजनिस बन सकता है तो मेरा जो मानना है और मैंने इतनी उमर में काफी जगह में मतलब लगबग बिदेश भी गया हूं में और हिंदुस्तान तो लगबग मैं अलामद्लिल्ला पूरा ही लगबग कुछी जगा बचाऊ होगा जो ना गया हूं बाकी मैं लगबग सभी जगह घूमा हूं अभी आपका एक ब्रांच है ना ये मेरा जो है एक दुकान हमने गौहटी में भी किया था असाम में और वहां जो है हमारे दोस्त हैं अर्चिद मित्तल फिलाल जो है वो बिरांच उनी के सपुर्ट कर दिया है वही देखते हैं बागी फिटिंग वगएरा जो है मेरा ही उस द बहुत जल्दी एक दूसरा बिरांच जो है लॉंच करेंगे पूरा बिहार में चाह जाना ब्रांच को बढ़ाना है जरूर मतलब बिजनिस को जो है हम थोड़ा जो है ज्यादा दियान देते हैं बिजनिस के उपर तो हमारे दिवांग में है हम भी आलम्दिल्ला मानलो दिखा रहे थे राशिद भाई हमारे हैं जो कि मुरादाबाद से हैं और बिहार में पहला ब्रांच इसका पूर्णिया में और कहीं न कहीं अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि बाहर से लोग धेरे धेरे आकर हमारे बिहार में अपना विवसाय को बढ़ारे धंदे को सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे बिहार में मुरादाबाद से कहेंगे कैसा फील हो रहा बिहार में आके आप लोग बिजनेस कर रहे हैं कि फील गया मतलब सब अच्छे ही लोग है यहां के लगभग में दो साल से यहां को काम किया है मैंने बिहार में लगभग सारे ही मतलब इस्ट्रेड घूम चुका हूं में बिहार के मार्के डिसर्च कर रहे हैं जी जी और सबसे बढ़िया जिला मुझे यही लगा इसलिए म मैं यह संदेज देना जाओंगा कि मतलब सभी कोई और कोई नों कोई घृइब ऑторов पड़ derecho तो अगे बढ़ता एक बार नुकसान घंखा घाटा घाएगा के शिलीर, यह हमारे साँ रासिद भाई थे। इधर हमारे साथ सद्दाम भाई यहां के प्रोप्रैटर थे और हमने को यहां का दिखाया कि यह लोग बहार से कहीं न कह आकर बिस्नेस कर रहें बाकि इन दोनों भाईयों से हमारी बातचीत हुई आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में एक बार आप लोग जरूर बताएं